अब बड़ी खबर नेपाल से आ रही है जहांपर एक बड़ा विमान हाथसा महाँ पर हुआ है ये विमान जो है वो काटमांडू से पोख्रा जा रहा था तब ये विमान हाथसा यहांपर हुआ है क्रैश हो गया विमान पूरी तरीके से दुरगटना गरस्त यहां पर यह बताया जा रहा है आपको बता दें कि यती एरलाइन्स का विमान है ATR 72 बताया जा रहा है खबर यह मिल रही है कि यह विमान 72 सीचर था जिसमें 68 यात्री सवार थे बाकी चार क्रू मेंबर्स इसमें सवार थे अब यह जो तस्वीरे हैं यह निकल कर सामने आएं स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस तरीके से जो यह भयानक हादसा हुआ है उसके बाद जो रहात बचाव का जो कारे है वो यहां पर चल रहा है रेस्क्यू आपर चला रहा है ज जो लोग हैं वो यहां पर मदद करते हुए दिखाई दे रहे हैं स्थानी लोग यहां पर टीम के साथ जुटे हुए हैं लोगों को बाहर निकालने के लिए अभी तक जो खबर मिल रही है वो यह है कि इसमें 72 जो यात्री थे वो सवार थे जिसमें चार क्रू मेंबर्स भी बताये जा रहे हैं सभी को निकालने का जो कारे हैं वो किया जा रहा है लगातार जो अपडेट्स हैं वो यहां पर मिल रही है यह खबरे निकलकर यहां पर सामने आ रहे हैं यह बड़ा विमान हाथसा नेपाल में हुआ है आपको दुबारा बता दें कि काटमांडू से पो भी लगातवार किया जा रहा है टीमें वहां पर लगी हुई है एरपोर्ट को बंद कर दिया गया है ना ही कोई जो विमान है वो लेहां पर लेंड करेगा और ना ही यहां से टेक आफ करेगा तो यह पड़ी खबर नेबाल से है जहां पर सोला शव इस हादसे के बाद अब तक बरामत कर लिये हैं